शिशोदा मंदिर में ग्रामीणों की बैठक में पुजारी को सेवा से किया दूर, पुलिस ने फिर मंदिर में बिठाया। राजसमंद जिले के शिशोदा गांव में स्थित श्री क्षेत्रपाल भेरूजी मंदिर में चढ़ावे की राशि गबन के आरोप को लेकर उपजे विवाद के बाद ग्रामीणों को विशेष बैठक में चोरी की जांच होने तक पुजारी को सेवा से दूर कर दिया। इसके दो घंटे बाद खमनोर पुलिस ने पहुंचकर बेदखल पुजारी को वापस मंदिर में बिठा दिया। इससे क्षेत्रीय लोगों में काफी आक्रोश बढ़ गया है। श्री क्षेत्रपाल भेरूजी मंदिर में चढ़ावे की राशि चुराने की गंभीर आरोप लगने से एसडीएम को शिकायत के बाद भी कार्रवाई नहीं होने पर शिशोदा मंदिर में सर्व समाज की विशेष बैठक आयोजित हुई। बैठक में सर्वसम्मति व ध्वनिमत से चढ़ावा गड़बड़ी की जांच पूरी होने तक मुख्य पुजारी विजय सिंह को सेवा से दूर करने का निर्णय लिया। साथ ही विजय सिंह व अन्य पुजारी भी बैठक में मौजूद थे, जिन्हें तत्काल मंदिर से बाहर निकाल दिया। इसके साथ ही पुजारी विजय सिंह मंदिर बाहर चले गए। गांव के रूप सिंह ने बताया कि चार सप्ताह की मंदिर चढ़ावे राशि पुजारी विजय सिंह को सौंपी गई थी। इसको लेकर पुजारी विजय सिंह द्वारा गुमराह किया जा रहा है। पहले बताया कि चढ़ावे की राशि उपखंड अधिकारी को सौंपी, जबकि उपखंड अधिकारी द्वारा कोई राशि नहीं मिलने की बात कही। इस पर चढ़ावे की राशि कहां गई, इसको लेकर ग्रामीणों ने सवाल खड़े किए तो पुजारी विजय सिंह कोई संतोषप्रद जवाब नहीं दे पाए और न ही ग्रामीण उनके जवाब से संतुष्ट हुए। बैठक में ग्रामीणों ने बताया कि पुजारी विजय सिंह द्वारा चढ़ावे की राशि को लेकर अलग अलग बयान दिए गए, जिससे उसकी उसकी भूमिका ही सवालों के घेरे में आ गई। इस तरह सर्व समाज के लोगों ने बैठक में पुजारी विजय सिंह को मंदिर की सेवा से दूर कर दिया। हालांकि ग्रामीणों द्वारा पुजारी विजय सिंह को बाहर निकालने के करीब दो घंटे बाद खमनोर थाने से विशेष पुलिस जाब्ता पहुंचा और पुजारी विजय सिंह को वापस मंदिर में बिठा दिया। पुलिस द्वारा बताया कि पुजारी को हटाना या रखना यह निर्णय उपखंड अधिकारी करेंगे। इस तरह मंदिर की चढ़ावा राशि में अनियमितता के आरोप लगने के बाद सर्व समाज के लोगों द्वारा पुजारी को हटाने व पुलिस द्वारा दोबारा लगाने को लेकर भी कई सवाल खड़े हो गए हैं। ग्रामीणों ने खमनोर थाना पुलिस पर भी मिली भगत और अनियमितता के आरोप लगाए हैं। अब जानते हैं शिशोदा गांव के रूप सिंह का क्या कुछ कहना है।
रूप सिंह।
बताएं आज जो ये बैठक हुई है उसके बारे में।
इसके बारे में सर वो भोपा जी का कुछ मतलब हुआ था कि पैसे में गड़बड़ किया था। जब मतलब चार हफ्ते का पैसा भोपा जी को दिया सौंपा था, तो भोपा जी वापस एक बार तो बोलते हमको का पैसे हमने वहाँ पे एडीएम को दे दिए। एडीएम साहब से पता निकाला, वहाँ जाके पूछा तो एडीएम साहब बोल रहे हैं साहब यहाँ पे नहीं आए। तो वापस यहाँ पे आके आएंगे बात है कि जब मीटिंग रखी तो चार भोपा जी को भोपा जी को पूछा तो भोपा जी बोलते हम पेटी में डाल दिया। तो तीसरी मतलब मीटिंग में वापस वो भोपा ने तो विजय सिंह जी तो आए नहीं थे, उसका कोई मौत हो गई थी। और दो चार भोपा जी इधर थे तो उसको पूछा, भाई तुम्हारे सामने मतलब एक बार पेटी में डाले? तो वो बोलते हैं साहब हमारे सामने तो नहीं डाले। अलग अलग चार पाँच ही चार ही भोपा को पूछ लिया तो वो बोलते हैं हम तो ये कुछ नहीं जानते, हमारे सामने हमने नहीं डाले। तो आज हमने मीटिंग रखी वापस उससे कि भाई वो पैसे गए तो गए कहाँ साहब? भाई का पर पूरे गांव ने हाथों हाथ सौंपे रहे, मतलब वाले गिनते गिनते बंद करके दिए थे वो। बाकी के पैसे तो मतलब एक बार गए, इन्होंने कुछ भी घोटाला किया किया तो गांव जान रहा है, सब कुछ कर रहा है, वो कुछ मतलब नहीं। लेकिन हमने जो चाह उनको दिए थे वो पैसे हमको वापस नहीं सफरत नहीं कर रहे थे। तो इस वजह से मतलब बात है कि बाबा जी को आज मीटिंग रखी और वो पूछने के लिए यहाँ पे बुलाए और गांव वाले ने निरस लिया कि भाई आज ये मतलब जब तक इस पैसे का पता नहीं लगेगा जब तक विजय सिंह जी मंदिर पे नहीं आएंगे। तो उसके साथ मतलब एक बार एक दूसरे बाबा जी भी गए हैं। ये हमारा कहना सर, यही कारण है हमारा।
तो आप सेवा कौन करेगा?
हाँ, सेवा साहब ये गांव है, मतलब सब भोपा जी इधर ऐसा थोड़ी है हमारा गांव ठेठ परंपरा से मतलब भोपा जी तो नए सड़ाते आए, उतारते आए, गलती हुई तो उतार लिए और वापस मतलब एक बार एक नए सड़ाते आए। कोई ऐसा नहीं है कि मतलब एक बार एक ही भोपा जी का पद है, वो कोई नहीं है साहब। एक बात है कि ये सब भोपा जी हमारे वहाँ पे थी भागड़ों में, अभी दूर पड़ता था, हमने यहाँ पे सौंप दी। ये तो परंपरा मतलब भोपा जी तो उतारते सड़ाते आए। इनके पहले रूप जी अभी काम कर रहे हैं, उसके पिताजी को भी उतार दिए थे। हमारा वो भावधारी भोपा जी सैन जी, उसके पिताजी को उतार दिए थे। ये तो गांव तो क्या परंपरा से, जब गांव का ये मंदिर है, गांव समझ में नहीं आता, कोई गलती करता है उसको उतार लेता है।
The Maruti Nandan Grand Nathdwara स्थित एकमात्र ultra luxurious five star hotel.
Rajsamand जिले की एकमात्र five star hotel the Maruti Nandan Grand में भोजन की स्वादिष्ट थाली अब सिर्फ दो सौ नब्बे रुपए में। श्रीनाथ जी की नगरी नाथद्वारा में इस सुनहरे अवसर का आनंद अवश्य उठाएं।
Maruti Nandan Grand, think Nathdwara, think Nandan Grand.
Gadbor के चारभुजा मंदिर में फागोत्सव की शुरुआत के साथ ही दर्शनों के लिए बड़े श्रद्धालु। गढ़बोर के चारभुजा नाथ मंदिर में फाग महोत्सव की शुरुआत होने के साथ ही ठाकुर जी के दर्शनों के लिए श्रद्धालुओं की एकाएक भीड़ काफी बढ़ गई है। मंदिर में प्रतिदिन फाग के भाव से चारभुजा जी का श्रृंगार धराया जा रहा है और उसी अनुरूप सेवा पूजा भी हो रही है। पुजारियों द्वारा भजन कीर्तन करके व लोरी गाकर ठाकुर जी को सुलाने की रस्म निभाई गई। चारभुजा के राहुल पालीवाल ने बताया कि पुजारी गणों द्वारा परंपरा अनुसार लोरी का गायन किया। इस दौरान बड़ी तादाद में कस्बे के लोग व बाहरी श्रद्धालु भी दर्शनों के लिए मंदिर पहुंचे। फाग महोत्सव के तहत प्रतिदिन संध्या आरती के बाद गुर्जर समुदाय के पुजारियों गणों द्वारा हीड़ का गायन भी किया जा रहा है, जिसे सुनने के लिए बड़ी तादाद में श्रद्धालु मंदिर पहुंचे। बताया कि होली दहन के बाद मंदिर में पंद्रह दिवसीय फाग महोत्सव शुरू हुआ, जिसमें प्रतिदिन मंदिर में घेर नृत्य किया जाएगा। इसके दर्शनों के लिए मेवाड़, मारवाड़ के अलावा मध्य प्रदेश, दिल्ली, मुंबई व गुजरात से भी बड़ी तादाद में लोग गढ़बोर पहुंचते हैं। इसके लिए होटलों की अग्रिम बुकिंग होने लग गई है।
देलवाड़ा में शिक्षकों ने तहसीलदार को सौंपा सीएम के नाम आभार पत्र, पुरानी पेंशन बहाली पर जताया हर्ष। राजस्थान शिक्षक संघ एवं पंचायत राज कर्मचारी संघ द्वारा देलवाड़ा में तहसील कार्यालय के बाहर आतिशबाजी करने के बाद तहसीलदार हुकम कंवर को मुख्यमंत्री के नाम आभार पत्र सौंपा गया और राज्य बजट में पुरानी पेंशन बहाल करने पर हर्ष जताया। बताया कि मुख्यमंत्री की घोषणा से वर्ष 2004 के बाद नियुक्त कार्मिकों को पेंशन का परिलाभ मिल सकेगा, जिससे वृद्धावस्था में कार्मिकों के गुजारे पर संकट खड़ा नहीं रहेगा। इस दौरान कार्मिकों ने आतिशबाजी कर जश्न भी मनाया। इस दौरान ब्लॉक अध्यक्ष राजेंद्र सिंह चारण, सभा अध्यक्ष महेश श्रीमाली, जिला महिला मंत्री कृष्णा यादव, राजकुमारी यादव, उपसभा अध्यक्ष इरफान खान, सुरेश पटेल, हीरालाल गुजर, दिनेश, गिरिजेश पाराशर, भूपेंद्र सिंह सोलंकी, नरपत सिंह आदि मौजूद थे।
संगठनों की एक ही मांग थी कि जो भाई 18 साल से बिना पेंशन के इस नौकरी को कर रहे हैं, उनके आगे क्या गारंटी थी कि उनके साथ क्या होने वाला है और कम पैसे में नौकरी की। इसी तरीके से दो साल तक उनको प्रोबेशन काल का जो पैसा भी नहीं दिया जा रहा, कम वेतन में उन्होंने बहुत बेहतर काम किया है। कोरोना के अंदर भी उन्होंने अपने जी जान से जहां एक मरने की चीजें आ रही थी उसमें भी उन्होंने डटकर मुकाबला किया। आज हम बड़े हर्ष के साथ कह रहे हैं कि हमारे जो सीएम साहब हैं वो वास्तव में उस पद के काबिल हैं और हमारे सबके चेहरे पर, सभी कर्मचारियों के चेहरे पर उन्होंने जो खुशी दी है, हम तहे दिल से उनका आभार प्रकट करने हम श्रीमान तहसीलदार साहब को ज्ञापन देने के लिए सभी बहुत अच्छी मात्रा में शिक्षक एकता जिंदाबाद जिंदाबाद। इकट्ठे हुए हैं और हम इसी प्रकार से हम आगे काम करते रहेंगे। हमारी कुछ मांगे हैं जिनको हमारे सीएम साहब ने, हमारी हमारे सीपी साहब ने हमारा साथ देकर के हमारा मनोबल बढ़ाया है। इसके लिए हमारे मुख्यमंत्री साहब को बहुत बहुत आभार प्रकट करने के लिए यहाँ पधारे हैं।
पत्नी दो बच्चों का अपहरण, एफआईआर के बाद भी कार्रवाई नहीं होने पर पीड़ित ने एसपी से की फरियाद। ताल पंचायत के नाथों का बाड़िया से पत्नी व दो बच्चों को अगवा कर ले जाने व पत्नी की दूसरी जगह शादी कराने के गंभीर आरोप को लेकर न्याय के लिए पीड़ित राणूनाथ पुलिस अधीक्षक सुधीर चौधरी के पास पहुंचा। राणूनाथ ने बताया कि 20 वर्ष पहले उसकी शादी हुई और चार बच्चों के साथ उसका परिवार अच्छे से चल रहा था। इस बीच पत्नी के मामा का लड़का उसकी पत्नी को बहला फुसला कर 16 वर्षीय पुत्री व चार वर्षीय चार वर्षीय पुत्र के साथ भगा ले गया। साथ ही पैसे लेकर उसकी पत्नी की दूसरी जगह शादी करवाने का भी आरोप है। ऐसे में दो बच्चे मां के लिए परेशान हैं, मगर बेबस पिता राणूनाथ कुछ भी नहीं कर पा रहा है। पीड़ित राणूनाथ का आरोप है कि देवगढ़ थाने में रिपोर्ट देने के बाद भी पुलिस कार्रवाई नहीं कर रही है। इस पर पीड़ित ने जिला कलेक्टर व एसपी को ज्ञापन देकर न्याय की गुहार लगाई है। बताया कि पीड़ित दो माह से न्याय के लिए इधर उधर भटक रहा है, मगर न तो पुलिस द्वारा कोई कार्रवाई की जा रही है और न ही उसके बच्चे व पत्नी उसे मिल पाई है। अब जानते हैं रानू नाथ का क्या कुछ कहना है।
क्या हुआ?
रानू नाथ है मेरा नाम सर। मैंने मजदूरी करने के लिए गया था ब्यावर ब्यावर से मकर संक्रांति पे वापस आया। वापस आने के बाद यहाँ भीम डेरा डाला, चार डेरा। वहाँ डेरा डाले, हम राजी खुशी बैठे दोनों सती पति और उसी में ना पता क्या गेम करके आए उस लोगों ने। मेरे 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 साथ में बहुत धोखा किया। धोखा करने के बाद में रानू नाथ चुना का भट्टा, कैलाश नाथ भीम और कुड़िया पप्पू नाथ उनके घर से और कैलाश नाथ के घर से और रानूनाथ वो चुना का बटा रहता है उनके घर से। वहाँ से मेरी पत्नी को नौ बजे रात को उठा के भीम ने पाटिया बाबा की डांग वहाँ पे फरार किया उनको, वहाँ ले जाके बिठाया। करीब करीब छः सात दिन वहाँ पे रुके। रुकने के बाद में मैंने दो व्यक्ति ने भेजा मेरे सामाजिक तौर से, सामाजिक तौर से दो आदमी ने भेजा तो भी उसको पत्नी को नहीं भेजा। मेरी दो बच्चे, तीन लड़कियां, मेरी तीन बहना थी, उसको भी भेजा, वो भी नहीं मिला। वहाँ से उनको किडनैप कर रखा, मालूम नहीं पड़ रहा मेरे को नाते दिया, उसको मारा खाए, उनको खड्डे में डाले, कुछ हुआ।
कौन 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 कौन
मैंने
नाम बताओ।
है साथ?
साथ में उनके एक तो रानूनाथ चुन्ना का बटा, वो रोशनी के साथ जो मेरी पत्नी के साथ
अरे रोशनी के साथ।
मंजू।
मंजू है, मेरी जवान बेटी मंजू है, मंजू और चार पाँच साल का एक लड़का भी है, उनका ने ने पता चल रहा है, मेरे को कोई पता नहीं। मैंने दो बार rajsamand आके एसपी द्वारा पेश हुआ, पेश होने के बाद में मेरे को दो रसीदें भी दिया कि तेरा कार्रवाई होगा, मेरी कोई कार्रवाई नहीं चलने दे रहे हैं। देवपुर थाना है, जिला rajsamand लगता है, वहाँ पे मैं दो बार आ चुका हूँ और दोनों बार मेरे को रसीदें दिया, कलेक्टर द्वारा भी रसीद पहुँच गया।
गजपुर व कोयल ग्राम विकास अधिकारी को नोटिस, कोयल में नरेगा मेट ब्लैक लिस्ट। जिला परिषद सीईओ उत्साह चौधरी ने कुंभलगढ़ के गजपुर व कोयल ग्राम विकास अधिकारी को कारण बताओ नोटिस जारी किया है, जबकि नरेगा कार्य में रिकॉर्ड नहीं होने पर नरेगा मेट को ब्लैक लिस्ट कर दिया। कुंभलगढ़ बीडीओ भगवान सिंह कुंपावत ने बताया कि सीईओ चौधरी द्वारा कोयल व गजपुर क्षेत्र में चल रहे नरेगा कार्यों का निरीक्षण किया गया, जिसमें नियमित निरीक्षण का अभाव, रिकॉर्ड में अनियमितता सामने आई। इस पर गजपुर व कोयल ग्राम विकास अधिकारी, कनिष्ठ तकनीकी सहायक व रोजगार सहायकों को भी नोटिस जारी किए हैं। भवानी की भागल में खुदाई स्थल पर श्रमिकों के पास औजार ही नहीं पाए गए और एसएमएस से उपस्थित भी दर्ज नहीं मिली। इस पर नरेगा मेट सुरेश जोशी को ब्लैक लिस्ट कर दिया। विप्र फाउंडेशन का राष्ट्रीय अधिवेशन nathdwara में 26 व 27 मार्च को तैयारियां शुरू। विप्र फाउंडेशन की राष्ट्रीय अधिवेशन nathdwara के मीरा होटल में 26 व 27 मार्च को आयोजित होगा। इसको लेकर फाउंडेशन द्वारा तैयारियां शुरू कर दी गई है। फाउंडेशन जिला अध्यक्ष विजय पालीवाल ने बताया कि इस अधिवेशन में देश भर में विप्र समाज जन शामिल होंगे, जिसमें फाउंडेशन की वर्ष भर की गतिविधियों के साथ वार्षिक बजट पर भी चर्चा होगी। अधिवेशन के तहत कांकरोली में वाहन रैली निकाली जाएगी। इस पर फाउंडेशन की तैयारियां बैठक हुई, जिसमें चर्चा की गई। इसकी तैयारियों को लेकर प्रदेशाध्यक्ष के के शर्मा, प्रदेश महामंत्री लक्ष्मीकांत जोशी, प्रमोद पालीवाल, शांतिलाल पालीवाल, बंकेश सनाड्य आदि मौजूद थे।
हमारी राष्ट्रीय एजीएम होती है विप्रो फाउंडेशन की, इसमें अंतर्राष्ट्रीय स्तर का ये संगठन है जो विशेषकर एजुकेशन के अंदर बहुत ज़्यादा बच्चों को अपनी सेवाएं देता है। तो 26 तारीख को हमारी एजीएम रहेगी जो राष्ट्रीय स्तर की एजीएम है, जिसमें हिंदुस्तान के माने जुने लोग सौ, सवा सौ, डेढ़ सौ लोग उसके मेंबर्स हैं जो एजीएम के अंदर वो उसमें शरीक होंगे। 27 तारीख को, 27 मार्च को ये महिला दिवस को कार्यक्रम उसको शिफ्ट करके उसको नाथद्वारा राजसमंद के अंदर करने का निर्देश दिया है, आज ही दिया है वो भी कि हम इसको यहाँ कर लें तो क्या है अभी।
रेलमगरा उपखंड क्षेत्र के दरीबा में पुलवामा जम्मू कश्मीर में हुए आतंकी हमले में शहीद सैनिकों की याद में जिला कलेक्टर नीलाभ सक्सेना की प्रेरणा पर आरंभ संगठन व भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी द्वारा रक्तदान शिविर आयोजित किया गया। घनश्याम सिंह ने बताया कि सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र दरीबा में आयोजित शिविर में 301 लोगों ने रक्तदान किया। कार्यक्रम में संगठन के 60 कार्यकर्ताओं ने जरूरत पड़ने पर तत्काल स्वैच्छिक रक्तदान करने का संकल्प लिया। इस दौरान रक्तदाता प्रेरक ब्रजलाल कुमावत, डॉक्टर प्रवीण गर्ग, औषधि नियंत्रक अधिकारी रितु जोशी, महाराणा भूपाल चिकित्सालय ब्लड टीम के doctor Sheel Prabha, doctor Rajesh Kumar, doctor Manish, Pramod Kumar Singh, Jyoti Ameta, Mahavir Saral blood bank के डॉक्टर सुरेश डांगी, योगेंद्र सिंह, विक्रांत सिंह, वसीम आदि मौजूद थे।